नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से बाजू की Cutting and Stitching. जैसे मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको बताया है आसान और सरल तरीके से, तो मैं जहां तक है कोशिश करती रहती हूँ कि आप बाजू एकदम परफेक्ट लगाना सीख जाएं। और आप लोग भी प्लीज़ जो भी मैं वीडियो डालती हूँ वो आप पूरा देखा कीजिए, क्योंकि जो मैं आपको समझाती हूँ बताती हूँ वो आपके बहुत काम आएगा। तो देखिए, ज़्यादातर आप देखते होंगे जो डिजाइन वाले जो कपड़े होते हैं उनमें ये डिजाइन इस तरीके से आती है। देखिए, ये हमारी डिजाइन है बाजू की, तो इसकी Cutting भी मैंने आपको बताई है, प्रिंसेस कट ब्लाउज आप देख लें, लेकिन मैं बाजू अलग से बताती हूँ क्योंकि अच्छे से समझ में आना चाहिए। और देखिए यहाँ पे एक, एक पल्लर है, अलग अलग डिजाइन दी हुई है। तो देखिए हम क्या करेंगे, जो ये पाइपिंग है इसको निकाल लेंगे। तो ये पाइपिंग को निकालने के बाद इसको बाद में लगाएंगे। अब मेन चीज़ है हमारा अस्तर। तो यहाँ पे देखो हम कपड़े की लंबाई देखेंगे कितनी लंबाई है। यहाँ पे हमारे जो कपड़े की लंबाई है वो है दस इंच। तो दस इंच लंबाई होने से क्या है, यहाँ पे हमारी जो बाजू है वो मेन चीज़ है। तो यहाँ पे हम कपड़े की लंबाई लेंगे सात इंच, क्योंकि अस्तर की जो चौड़ाई है वो कम है। तो यहाँ पे हम एक टुकड़ा लगाएंगे चौड़ाई बढ़ाने के लिए। तो ये डबल है, तो यहाँ पे हमें अपनी जो चौड़ाई रखनी है वो नौ इंच रखनी है कपड़े की, इस तरीके से। ये हमारी चौड़ाई हो गई कपड़े की नौ इंच। यहाँ पे कितनी चौड़ाई चाहिए हमें कपड़े की, पाँच इंच। यहाँ से हमें पाँच इंच लेना है कपड़ा। ये कपड़ा हम यहाँ पे लगाएंगे। तो Cutting का निशान लगाते हैं। यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच और इसको देखिए इस तरीके से, इस तरीके से लेके जाएंगे। जितना भी कपड़ा है उतना ही लेना है। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग करेंगे और ये बाजू को हम इस तरीके से रखेंगे, क्योंकि ये जोड़ है ना वो हमारा पीछे की साइड आना चाहिए। एक टुकड़ा हम यहाँ पे लगाएंगे और एक टुकड़ा हम यहाँ पे। सबसे पहले हम यहाँ पे इसको जोड़ेंगे। अब देखिए जैसे हमारी ये Cutting है उसी के बराबर हम एक Cutting कर लेंगे। यहाँ पे जो छोटा बड़ा है उसको भी बराबर करना है।
अभी बाजू को रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे बाजू बराबर है। अब हमारा जो कपड़ा है डिजाइन का उसके ऊपर हम इसको रखेंगे। ये हमारा सीधा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे बीच में निशान लगाना है। ये हमारा बीच का निशान हो गया। इसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से। अब यहाँ पे जो भी हमारा टुकड़ा आएगा जोड़, इसको हम यहाँ पे रखेंगे नीचे की साइड तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये हमारा सीधा है, सीधे के ऊपर हम ये टुकड़े को रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अभी हम कपड़े के ऊपर एक सिलाई लगाएंगे क्योंकि झोल ना आए, बाद में हम इस सिलाई को हटा देंगे प्रेस लगाने के बाद। यहाँ पे हम एक सिलाई लगाएंगे, एक सिलाई यहाँ पे बीच में, इससे क्या है झोल नहीं आएगी। अब देखिए हमने पूरे पे सिलाई लगा ली। अब इसको ऐसे डबल करना है और जो ये बीच का निशान है, ये हमारा चौक का निशान है, इसको हमें शोल्डर में जोड़ना है। अब देखिए ये जो जोड़ है वो पीछे की साइड आना चाहिए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जो हमारी ये फिटिंग की सिलाई है इसको खोल लेंगे थोड़ा सा एक इंच। यहाँ पे शोल्डर में हमें ये जोड़ना है इस तरीके से जो हमारा कट है। अब देखिए यहाँ पे बाजू जोड़ने के बाद अब हम अपनी बाजू की जो मोरी है उसकी फिटिंग करेंगे। तो हमें यहाँ पे कुछ बातें ध्यान रखनी है कि यहाँ पे हमारी जो मोरी है वो दोनों पल्लर बराबर होनी चाहिए और जो ये सिलाई है वो ऊपर की साइड होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमारी जो मोरी है वो है बारह इंच, तो हम लगाएंगे यहाँ पे छः इंच पे निशान और इसको हम जो फिटिंग की सिलाई है उसमें ऐसे जोड़ देंगे।
अब देखिए यहाँ पे हमने डबल सिलाई लगाई है मोरी। अब देखिए हमारी ये डिज़ाइन भी बराबर बीच में आ गई यहाँ से शोल्डर पे, और इसी तरीके से हम अपनी ये दूसरी बाजू लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो हमने जोड़ लगाया है वो बिल्कुल यहाँ पे देखिए दिखाई भी नहीं दे रहा है, ये जोड़ है। इससे क्या है, जोड़ लगाने से हमें गुंजाइश मिल गई। अगर हम चाहें तो इसको ढीला भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से जो भी हमारी ये डिजाइन है वो हम इसी तरीके से निकालेंगे जैसे मैंने आपको बताया है। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, कुछ पूछना या सीखना चाहती हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो भी नए लोग हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।